गुड इवनिंग एवरीवन। अलॉटमेंट कब आएगा एग्जैक्टली ये टाइम तो cgdme वाले ही बता सकते हैं। आ, मैं आपके बाकी क्वेश्चन के आंसर कर सकता हूँ, कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आ, आपके जो कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपने कमेंट बॉक्स में पूछे हुए हैं, जैसे कि प्रकाश तिवारी ये पूछते हैं कि आ, सर ओबीसी के लिए रिजर्वेशन होता है क्या प्राइवेट कॉलेज में? यस, ऑफ कोर्स रिजर्वेशन होता है, बिल्कुल। प्राइवेट कॉलेजेस की सीटें भी, जो भी रिजर्वेशन क्राइटेरिया छत्तीसगढ़ में अप्लाई होता है उसमें प्राइवेट कॉलेज भी इंक्लूड किया जाता है, उनकी सीटों को भी इंक्लूड किया जाता है। पर यहाँ पर छत्तीसगढ़ के जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं, अब उसमें जो गवर्नमेंट सीटें हैं वहाँ पे तो डेफिनेटली छत्तीसगढ़ स्टेट के ही बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन जो मैनेजमेंट की सीटें हैं उसमें जो रिजर्वेशन की सीटें होती हैं ओबीसी, एसटी, एससी के लिए, तो उसमें सिर्फ छत्तीसगढ़ के बच्चे ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। या आप ऐसा कह सकते हो कि यदि आपके पास छत्तीसगढ़ से इशू किया गया कास्ट सर्टिफिकेट है तभी उसको मान्यता मिलेगी या आप उसके लिए एलिजिबल होगे। अदर स्टेट का कास्ट, कास्ट सर्टिफिकेट या अदर स्टेट के बच्चे यहाँ छत्तीसगढ़ के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के ओबीसी, एसटी और एससी सीट्स के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं, सीधी बात। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, व्हाट्सएप में फर्जी काउंसलर के मैसेज पे मैसेज आ रहे हैं, तो बॉस आपने डीएमई को अपना मोबाइल नंबर दिया और छत्तीसगढ़ डीएमई ने उसको वेबसाइट पे पब्लिक कर दिया। अब इससे होगा क्या कि आपका जो डेटा था जो आप सिक्योर समझते थे, अब वो सिक्योर नहीं रहा। तो आप बिल्कुल तैयार हो जाइए, <clears throat> ठीक है, झेलने के लिए इस चीज़ को कि आपको इवन आप यकीन नहीं करोगे, मेरे पास भी कॉल मैसेज दिन भर आते रहते हैं कि एमबीबीएस में एडमिशन ले लो, एमबीबीएस या फिर पीजी में एडमिशन ले लो, जबकि मुझे नहीं करना है। अब हो गया, जितना पढ़ना था मैंने पढ़ लिया है, एमबीबीएस एक बार कर चुका हूँ, दोबारा नहीं करूँगा। तो नंबर पब्लिक हो जाने से ये इशू तो रहेगा ही, है ना। कुछ टाइम के बाद इंश्योरेंस एजेंट वालों के फ़ोन आएंगे, ज़मीन ले लो, सोना ले लो, गाड़ी ले लो, घर ले लो, क्योंकि आपका नंबर पब्लिक हो चुका है। अभी फ़िलहाल आपको दो तीन चार सालों तक, जब तक आपका नंबर चेंज नहीं होगा, तो विभिन्न प्रकार के काउंसलर्स के मैसेज आएंगे, आपको इससे बच के रहना है। बहुत अच्छा खासा प्रॉमिस करेंगे कि प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन दिला देंगे, यहाँ एडमिशन करा देंगे, वहाँ एडमिशन करा देंगे। नंबर आपका पब्लिक हो चुका है, तो ध्यान रखिएगा, खास करके उन बच्चों के लिए जिनके मार्क्स बॉर्डर लाइन पे हैं या जिनके मार्क्स कम हैं और उनका नंबर पब्लिक हो चुका है मोबाइल नंबर, तो कॉल मैसेज आएंगे, आपको कन्विंस करने की कोशिश की जाएगी और हो सकता है कि आप कन्विंस भी हो जाएं, क्योंकि हर किसी की ट्रेनिंग होती है, उनकी भी ट्रेनिंग हुई है, उन काउंसलर्स की जो आपको फ़ोन कर रहे हैं उनकी भी आपको कन्विंस करने की ट्रेनिंग हुई है, तो हो सकता है कि आप कन्विंस हो जाएं। तो इन सब चीज़ों से बच के रहिएगा, बड़ा फ्रॉड होता है, पैसे तो डूबेंगे ही डूबेंगे, समय भी आपका बर्बाद होने वाला है। जो कुछ भी एडमिशन होना है छत्तीसगढ़ के, चाहे वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में हो या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में हो, डीएमई के ही थ्रू होना है, फेयर होना है, ऐसा मैं मानता हूँ। सारी चीज़ें क्लियर होनी है, आपको वेबसाइट्स पे दिखेगा भी कि किसको किस बेसिस पे अलॉटमेंट दिया गया है। तो किसी भी झांसे में आप लोगों को नहीं आना है, खुद भी नहीं आना है, और अगर कोई दूसरा इन झांसों में पड़ रहा है तो उसको भी बचाना है, बाकी आपकी जिम्मेदारी, ठीक है। तो जिन्होंने लाइक किया है या जिन्होंने प्यार दिया है, ठीक है, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे भी कमेंट्स पड़े हुए हैं, सबका मैं जवाब नहीं दे पाता, उसके लिए क्षमा चाहूँगा, क्योंकि मैंने कहा संडे तक अगर ये सारी चीज़ें हो गई होती तो मेरे पास लॉट ऑफ टाइम था, छुट्टियाँ चल रही थी और मैं आपको बहुत सारी चीज़ें एनालिसिस करके दे सकता, लेकिन अभी थोड़ी टाइम की कमी है। <clears throat> क्लासेस रहती हैं मेरी, मैं बायोलॉजी पढ़ाता हूँ, एक बहुत छोटा सा और सिंपल सा इंस्टीट्यूट है, तो वहाँ पे मुझे जीव विज्ञान पढ़ाना होता है, बायोलॉजी पढ़ाना होता है बच्चों को, सुबह सात से एक और दिन चार बजे से शाम को साढ़े सात आठ बजे तक। तो इस कारण से शेड्यूल बिजी है, आप लोग जानते हैं, है ना। तो इस कारण से बहुत सारी चीज़ें छूट गई। अब ये डीएमई वाले लेट किए, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, है ना। स्मिता वर्मा पूछ रही हैं, अगर मुझे गवर्नमेंट बीडीएस मिलता है फर्स्ट राउंड में और मैं उसे छोड़कर प्राइवेट एमबीबीएस लेना चाहती हूँ तो क्या मैं फर्स्ट राउंड में सीट ड्रॉप करके सेकेंड राउंड में एलिजिबल रहूँगी? यस, ऑफ कोर्स आप सेकेंड राउंड में एलिजिबल रहेंगे, आप बीडीएस की सीट छोड़ सकते हैं, लेकिन आप एडमिशन भले न लें। फर्स्ट राउंड में जिन भी बच्चों को कॉलेज अलॉट होगा उन सबको स्क्रूटनी कराना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना कंपलसरी है, अदरवाइज एक छोटी सी मिस्टेक के कारण आप काउंसलिंग से बाहर हो सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, वीडियो भी देखते रहिए, जैसे ही आता है अपडेट हम डेफिनेटली करेंगे। राइट, इसको थोड़ा टिल्ट कर लेता हूँ, ओके। तो स्मिता, आप ध्यान रखिएगा इस चीज़ का कि फर्स्ट राउंड में बीडीएस छोड़ के आप सेकेंड राउंड में एमबीबीएस प्राइवेट ले सकते हैं। अभी इस बार जो है सेकेंड राउंड एमबीबीएस की जो काउंसलिंग होगी उसका थोड़ा सा रूल्स रेगुलेशन चेंज होगा। इसके पीछे रीज़न ये है कि <clears throat> अभी फर्स्ट राउंड में ही छत्तीसगढ़ में सिक्योरिटी मनी आपसे ले ली गई है, जो कि सेकेंड राउंड में लिया जाता था। तो कई सारे ऐसे भी बच्चे होंगे जो कि अब सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट ही नहीं करना चाहते, तो उनके लिए क्या ऑप्शन बचता है इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप करना ही नहीं चाहते सपोज पार्टिसिपेट, तो आप कैसे एग्जिट करें कि आपके पैसे भी नहीं डूबें, मतलब रिफंड हो जाए आपके पैसे। तुरंत तो नहीं होने वाले हैं refund, it will take time, समय लगता ही है। एंड, uh, ये थोड़ा सा उटपटांग सा नाम है, इसमें मैं नाम नहीं प्रोनाउंस uh, कर पाऊँगा, विक्सेडिट्स करके है कुछ जो भी है। सर मेरे पास दो स्टेट का डोमिसाइल और कास्ट सर्टिफिकेट है, चमत्कार। <clears throat> ठीक है, होता है भारत में ये सब चीज़ें बहुत कॉमन है। क्या मैं दोनों के स्टेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकती हूँ? अच्छा, आप फीमेल हैं, ओके। देखिए कर तो सकते हैं, लेकिन ये लीगल नहीं है। अगर पकड़े गए तो दिक्कत हो सकती है, क्योंकि एक व्यक्ति एक समय पर एक ही स्थान का निवासी हो सकता है, स्थायी निवासी हो सकता है, तो कर तो सकते हैं। फर्जी काम बहुत सारे लोग करते हैं, मैं कभी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ऐसा करिए, बिकॉज प्रॉब्लम हो सकती है। फिर आप ये भी देख लीजिए कि आप दोनों जिस दो स्टेट का आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, तो वहाँ पे बीइंग अ डोमिसाइल या निवासी होने का क्राइटेरिया क्या है, है ना। अब मैं सारे भारत के सारे राज्यों के अलग-अलग डोमिसाइल का क्राइटेरिया मैं नहीं बता पाऊँगा। छत्तीसगढ़ से बिलोंग करता हूँ मैं, तो यहाँ का आपको बता सकता हूँ, है ना। तो और मेरा ये सजेशन रहेगा कि आप दो अलग अलग स्टेट में एक साथ स्टेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ना ही करें तो बेहतर होगा, या फिर आप देख लीजिए कि डोमिसाइल होने का एग्जैक्ट क्राइटेरिया क्या है, जहाँ के क्राइटेरिया को आप फुलफिल करते होंगे वहाँ का डोमिसाइल शो करिए। और ईमानदारी वाली बात है, दो जगह का डोमिसाइल कैसे हो सकता है। डोरेमोन, <clears throat> अच्छा डोरेमोन भी हमारे वीडियो देखते हैं, अच्छी चीज़ है। सर मेरा एसटी कैटेगरी में 334 मार्क्स है, बट मैं रजिस्ट्रेशन नहीं कराई हूँ, अब क्या करूँ सर? फिर से कब रजिस्ट्रेशन करा सकती हूँ, या फिर से फिर इस बार मैं भूल जाऊँ? भूल जाना ही बेहतर होगा। मुझे ऐसा लगता है कि इस बार छत्तीसगढ़ की जो काउंसलिंग है, कम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया हुआ है। हालांकि एमबीबीएस की सारी सीटें गवर्नमेंट की तो एटलीस्ट भर जाएंगी, प्राइवेट की भी सीटें भर जाएंगी। हो सकता है कि प्राइवेट कॉलेज में कैटेगरी की कुछ सीटें वैकेंट रह जाएं, जिसको बाद में कन्वर्ट कर दिया जाएगा अनरिजर्व में, या फिर जैसा जो कन्वर्जन होता है, है ना, सीटों को कन्वर्ट किया जाता है यहाँ पे अगर कोई सीट वैकेंट रह जाती है। तो जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया है उतने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से एटलीस्ट एमबीबीएस की सीटें तो श्योर है कि भर जाएंगी। हो सकता है मतलब सेकेंड राउंड तक ही या मॉपअप राउंड तक। अब ये हो सकता है कि बीडीएस की सीटें खाली रह जाएं, वैकेंट रह जाएं, या प्राइवेट जो कॉलेजेस हैं बीडीएस के लिए बहुत सारे हैं छत्तीसगढ़ में, उनकी सीटें खाली रह जाएं। तो इस स्थिति में दोबारा रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो सकता है, मैं ये कंफर्म नहीं कह रहा हूँ, दोबारा रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो सकता है, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि ये सिर्फ बीडीएस के लिए होगा, एमबीबीएस के लिए नहीं होगा। तो डोरेमोन आपको भूल जाना ही बेहतर होगा कि आप इस बार भूल जाइए, गलती तो आपने कर दी है, आप चाहे रीज़न जो भी हो। हम काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले से ही रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं और ऑलमोस्ट जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है उसके पहले, है ना, सालों से मैं बना रहा हूँ काउंसलिंग के वीडियोस, मतलब पिछले दो तीन सालों से। और अभी भी मैंने आप सबको बताया बहुत अच्छे से कि प्लीज़, है ना, यहाँ पर छत्तीसगढ़ में काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन सिर्फ फर्स्ट राउंड में होता है, मिसगाइड मत होइए। ऐसे लल्लू पंजू काउंसलर्स जो गाइड करते हैं आपको, कल के लौंडे जो वीडियो बनाना चालू किए हैं, है ना, कुछ भी कुछ बोले जा रहे हैं, सोच समझ के आप देखिए, है ना, दूसरे की वीडियो को देख देख के लोग वीडियो बना रहे हैं, बनाना चाहिए बिल्कुल, YouTube is a open platform, कोई भी बना सकता है, है ना, ठीक है। लेकिन जो ऑथेंटिक नॉलेज है जो आपको cgdme के वेबसाइट में मिलेगा, या अगर आपको नीट से रिलेटेड चाहिए तो एनटीए के वेबसाइट्स में मिलेगा, या फिर आपको लाइक काउंसलिंग ऑल इंडिया से रिलेटेड चाहिए तो एमसीसी में, तो ये आपकी खुद की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि दूसरों के भरोसे ना बैठे रहें, आप भी चीज़ों को समझें जानें। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो इनसे रिलेटेड जो चीज़ें हैं, मतलब आप इवन 2023 की नीट की तैयारी कर रहे हैं तो अभी से ही आपको कम से कम वो इंपॉर्टेंट वीडियोस, कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं आपको फ्यूचर में, है ना, काउंसलिंग का प्रोसेस क्या होता है, कैसे होता है, थोड़ा समय निकाल कर आप किसी जेन्युइन ऑथेंटिक जो आपको लगता है ये सही गाइड आपको कर रहे हैं तो उनका देखिए, अदरवाइज़ डोरेमोन जैसी हालत हो सकती है। ठीक है, तो ऐसा है कि डोरेमोन आप तो फिलहाल के लिए भूल जाओ। अगर रजिस्ट्रेशन फिर से स्टार्ट होता है आप चैनल पे बने रहिए, देखते रहिए, अगर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है तो आपको अपडेट किया जाएगा। <clears throat> ओके, और ऐसा है कि कुछ और भी सारे क्वेश्चन हैं। सर सेंट्रल नॉमिनी की सीट किसके लिए होती है? मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि छत्तीसगढ़ के जो जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं वहाँ पे एक सेंट्रल नॉमिनी करके कोटा होता है कि जो ऑल इंडिया कोटा से डिफरेंट होता है, है ना। ऑल इंडिया कोटा का फिफ्टीन परसेंट होता है, पंद्रह परसेंट सीट्स होता है। सेंट्रल नॉमिनी का जो है थ्री परसेंट होता है। ये किसके लिए होता है? तो देखिए <clears throat> जो केंद्र शासित प्रदेश हैं जैसे कि दमन एंड दीव हो गया, दिल्ली नहीं है ना, दमन एंड दीव हो गया, इस टाइप का। पहले कश्मीर के बच्चे भी आते थे, अभी का मुझे श्योर नहीं है, लेकिन जब मैं मेडिकल कॉलेज में था 2007 बैच में, तो कश्मीर वगैरह से भी, जम्मू कश्मीर से भी बच्चे central nominee as a central nominee candidate आते थे, ठीक है। दमन दीव इस टाइप के जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, है ना, कुछ विशेष राज्यों का जिनको दर्जा दिया गया है, तो वहाँ के बच्चों को एज अ सेंट्रल नॉमिनी ये केंद्र सरकार ही इसको नॉमिनेट करता है ऐसे बच्चों को, और इन सीटों के लिए वो क्लेम करते हैं, ठीक है। इस पे स्टेट कोटा का या ऑल इंडिया कोटा का कोई हक नहीं होता। लेकिन कई बार ये जो सेंट्रल नॉमिनी की सीटें हैं थर्ड राउंड तक खाली रह जाती हैं, वैकेंट रह जाती हैं या मॉपअप राउंड तक, तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में इसको स्टेट में कन्वर्ट कर लिया जाता है। मतलब ओवरऑल फाइनल वैकेंट नहीं रहेगा, सेंट्रल नॉमिनी कोई कैंडिडेट आया ही नहीं, है ना, या एलिजिबल नहीं हुआ, तो उस केस में इन सेंट्रल नॉमिनीज की सीटों को कन्वर्ट करके स्टेट को दे दिया जाता है और फिर स्टेट काउंसलिंग के थ्रू इसमें सीटें भरी जाती हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए, तो ये हो गए आपके कुछ क्वेश्चन। और जो मुख्य मुद्दा था कि अलॉटमेंट लेटर कब आएगा, देखिए अब मेरिट लिस्ट आ चुका है, बहुत ज़्यादा उसका एनालिसिस या पोस्टमार्टम करने की ज़रूरत नहीं है। परेशान मत होइए, पेशेंस रखिए, धैर्य रखिए। जितना ज़्यादा आप धैर्य रखेंगे उतना ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलने वाला है, ठीक है। एडमिशन हो जाता है एमबीबीएस में या मेडिकल कॉलेज में, आप जो डिज़ायर कॉलेज है आपका या जो आप डिज़र्व करते हैं, वहाँ पे अगर एडमिशन हो जाता है उस केस में ये बहुत अच्छी बात है। बाय the way नहीं होता है तो भी आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटीज़, अच्छे मौके सामने पड़े हुए हैं, है ना, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। खास करके मैं पेरेंट्स को भी ये चीज़ सजेस्ट करूँगा कि अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रेशराइज मत किया करिए। देखिए अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं तो चीज़ों को समझिए, है ना, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करना, दबाव डालना या बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिए अपने बच्चों से। जितना वो कर रहे हैं उससे आप सेटिस्फाइड रहिए, ठीक है, और आगे वो डेफिनेटली अच्छा करेंगे, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनके पास। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे समाप्त करूँगा। फिर भी यदि आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं सिवाय इसके कि आपका फलाने रैंक है, फलाने मार्क्स से कौन सा कॉलेज मिलेगा सर, तो अब देखिए अब अलॉटमेंट लेटर आने वाला है। मैं ज़्यादा एनालिसिस इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि पता चला बहुत मेहनत करके मैंने उसको पूरा एनालाइज किया, आप यकीन नहीं करेंगे अगर समय दिया जाए मैनुअली, मेरे पास कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, मैनुअली ही हम वर्क करते हैं, बहुत सिंपल छोटा सा सेटअप है, लाइक जो आपको दिखता है वही है एज it is, है ना, तो <clears throat> manually करना पड़ेगा। बट हाँ, अगर 10-12 घंटे अगर बैठ जाएँ तो एक एक बच्चों का अलॉटमेंट भी रेडी कर सकते हैं, और गारंटी है एक आध परसेंट एरर तो हो ही जाता है, ह्यूमन एरर। बाकी मैक्सिमम लोगों को वही सीट मिलेगी जो सीट हम यहाँ पे अलॉट करके देंगे। लेकिन उतनी मेहनत हम क्यों करें, डीएमई वाले किस लिए बैठे हैं, क्योंकि आपने फीस तो डीएमई को दी है ना। So that's all for this video, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.